हेलो दोस्तों, मेरा नाम है दिशा बिष्ट गौड़ और आप देख रहे हैं JagranJosh डॉट कॉम। और इस वीडियो में आज हम आपको बताने वाले हैं कुछ Current Affairs के questions और क्या questions बनाए जा सकते हैं और उनके सही जवाब क्या होंगे, उनके बारे में भी बात करेंगे। साथ ही इस वीडियो के एंड में एक सवाल आपको देंगे जिसका जवाब आपको हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर देना होगा। तो चलिए शुरू करते हैं पहले सवाल के साथ।
भारत सरकार ने हाल ही में किस नाम से इनवॉइस प्रोत्साहन स्कीम शुरू की है? मेरा बिल मेरा हक, मेरा बिल मेरा अधिकार, मेरा बिल नई पहल, इनमें से कोई नहीं। सही जवाब है इसका ऑप्शन बी, मेरा बिल मेरा अधिकार। आपको बता दें कि भारत सरकार सभी खरीद के लिए बिल मांगने वाले ग्राहकों की पहल को प्रोत्साहित करने के लिए मेरा बिल मेरा अधिकार नाम से एक इनवॉइस प्रोत्साहन योजना शुरू कर रही है, जो सभी राज्य सरकारों के साथ मिलकर आगे बढ़ाया जा रहा है। ये जो पायलट योजना है ये 1 सितंबर 2023 को शुरू की जाएगी, जिसकी शुरुआत पुडुचेरी, दादरा नगर हवेली, दमन और दीव, असम, गुजरात और हरियाणा राज्यों में लॉन्च किया जाएगा। शतरंज विश्व कप 2023 का टाइटल किस खिलाड़ी ने जीता है? Viswanathan Anand, Levon Aronian, Magnus Carlsen, R Praggnanandhaa. इसका सही जवाब है option C Magnus Carlsen. Norway के शतरंज खिलाड़ी हैं मैग्नस कार्लसन, जिन्होंने फाइड वर्ल्ड कप का खिताब जीत लिया है। उनका पहला खिताब है। फाइनल मुकाबले में कार्लसन ने भारत के युवा शतरंज खिलाड़ी रमेश बाबू प्रज्ञानंदा को मात दी। मैग्नस कार्लसन 5 बार के वर्ल्ड चैंपियनशिप भी जीत चुके हैं। भारत के विश्वनाथन आनंद और लेवोन एरोनियन दो दो बार फाइड वर्ल्ड कप का खिताब जीत चुके हैं। स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2023 के 10 लाख से अधिक आबादी कैटेगरी के में पहला स्थान किस शहर को मिला है? आपके ऑप्शंस हैं इंदौर, भोपाल, आगरा, जयपुर। सही जवाब है ऑप्शन ए इंदौर। स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2023 के 10 लाख से अधिक आबादी वाले शहर की श्रेणी में इंदौर ने पहला, भोपाल ने पांचवा, जबलपुर ने तेरहवां और ग्वालियर ने इकतालीसवां स्थान हासिल किया है। प्रमुख सचिव पर्यावरण गुलशन बामरा ने बताया कि 3 लाख से 10 लाख की आबादी वाले शहरों की श्रेणी में सागर को एक सौ अट्ठासी दशमलव शून्य दो अंकों के साथ देश में 10वां स्थान मिला है। नीरज चोपड़ा ने कितने मीटर के थ्रो के साथ पेरिस ओलंपिक 2024 के लिए क्वालिफाई किया है? आपके ऑप्शंस हैं अट्ठासी दशमलव सात सात मीटर, अट्ठासी दशमलव पाँच पाँच मीटर, अट्ठासी मीटर, अट्ठासी दशमलव तीन तीन मीटर। सही जवाब है इसका ऑप्शन ए अट्ठासी दशमलव सात सात मीटर। आपको बता दें कि ओलंपियन चैंपियन नीरज चोपड़ा ने फिर से एक कमाल किया है और अट्ठासी दशमलव सात सात मीटर के अपने करियर के चौथे सर्वश्रेष्ठ थ्रो के साथ पेरिस ओलंपिक 2024 के लिए क्वालिफाई कर लिया है। 2024 पेरिस ओलंपिक क्वालिफाइंग मार्क पिचासी दशमलव पाँच शून्य मीटर है। क्वालिफाइंग विंडो 1 जुलाई से शुरू हुई और 25 वर्षीय नीरज चोपड़ा क्वालिफाइंग राउंड के पहले प्रयास में ही पेरिस ओलंपिक 2024 के लिए क्वालिफाई कर चुके हैं। उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म अवार्ड में बेस्ट फीचर फिल्म का अवार्ड किसे मिला है? आपके ऑप्शंस हैं Sardar Udham Singh, Rocketry, the Kashmir Files, Gangubai Kathiawadi. सही जवाब है इसका ऑप्शन बी रॉकट्रेरी। आपको बता दें कि उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार की घोषणा कर दी गई है। बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड आलिया भट्ट को मिला है गंगूबाई काठियावाड़ी के लिए और कृति सेनन को मिला है मिमी के लिए। तो वहीं बेस्ट फीचर फिल्म का award Rocketry the Nambi Effect R Madhavan को दिया गया है। आपको बता दें कि बेस्ट एक्टर का अवार्ड अल्लू अर्जुन को फिल्म पुष्पा के लिए मिला है, जबकि आर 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 ने बेस्ट एक्शन डायरेक्शन और स्पेशल इफेक्ट और कोरियोग्राफी का अवार्ड भी जीता है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू किसकी स्मृति में एक डाक टिकट जारी कर चुकी हैं? आपके ऑप्शंस हैं प्रकाश सिंह बादल, अरुण जेटली, दादी प्रकाश मणि, इनमें से कोई नहीं। सही जवाब है इसका ऑप्शन सी दादी प्रकाश मणि। आपको बता दें कि राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने राष्ट्रपति भवन सांस्कृतिक केंद्र में ब्रह्म कुमारी की पूर्व प्रमुख दादी प्रकाश मणि की स्मृति में एक डाक टिकट जारी किया है। ये डाक टिकट दादी प्रकाश मणि की सोलहवीं पुण्यतिथि के अवसर पर संचार मंत्रालय के डाक विभाग की माई स्टैम्प पहल के अंतर्गत जारी किया गया। बात करते हैं पिछले वीडियो के सवाल की। सवाल था, हाल ही में प्रोफेसर कल्यामपुडी राधाकृष्ण राव का निधन हो गया, वो किस क्षेत्र से जुड़े हुए थे? सवाल के ऑप्शंस थे आपके चिकित्सा, स्पेस, सांख्यिकी, पत्रकारिता और इसका सही जवाब है ऑप्शन सी सांख्यिकी। प्रख्यात सांख्यिकी विदों में से एक प्रोफेसर कल्यामपुडी राधाकृष्ण राव का निधन हो गया। उन्हें सी आर राव के नाम से भी जाना जाता था। सी आर राव 102 वर्ष के थे और अमेरिका में रहते थे। भारत सरकार ने सी आर राव को साल 1968 में पद्म भूषण और 2001 में भारत के दूसरे सबसे बड़े नागरिक सम्मान पद्म विभूषण से सम्मानित किया था। अब बात करते हैं आज के सवाल की। सवाल है, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने नागरिक उड्डयन क्षेत्र में व्यावसायिक अवसर तलाशने के लिए किसके साथ समझौता किया है? आपके ऑप्शंस हैं Go Air, Air India, Hewes Aerotech India, IndiGo. सही जवाब कमेंट बॉक्स में लिख के दीजिए। अगले वीडियो में आपको सही जवाब बताएंगे। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करना ना भूलें, साथ ही साथ इस वीडियो को शेयर करें। इस तरह की और वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और साथ में एक बेल आइकन बना होगा, उसको क्लिक करिएगा ताकि कोई भी वीडियो हम अगर अपलोड करते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास आएगा।